हेलो दोस्तों and welcome back to our YouTube channel. आज से क्लास में हम लोग स्टार्ट करेंगे अपना FINANCIAL ACCOUNTING के अंदर next topic that is users of financial information. इसके पहले क्लासेस में जो प्रीवियस वीडियोस था उसमें हम लोग देख चुके हैं कि what is accounting, accounting क्या होता है, प्लस अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन क्या होता है और किस टाइप के होते हैं अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन। तो जो भी लोग पिछला वीडियो नहीं देखे सबसे पहले पुराना वीडियो देख लेना, उसके बाद ये वाला वीडियो देखना, ठीक है। चलो नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे the users of financial accounting information. उसके कौन-कौन से यूजर्स हैं, जो इंफॉर्मेशन है अकाउंटिंग में, FINANCIAL ACCOUNTING जो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहा है वो किनके लिए है, who are the users. Who मतलब यहाँ पर कौन लोग उसको यूज करते हैं वो इंफॉर्मेशन को, ठीक है। तो बेसिकली इंफॉर्मेशन दो प्रकार के लोग यूज करते हैं, एक होते हैं उसके इंटरनल यूजर्स और दूसरे होते हैं उसके एक्सटर्नल यूजर्स। इंटरनल का मतलब होता है जो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर है, बेसिकली द मैनेजमेंट या the owner is known as the internal users. और जो बाहर वाले हैं जैसे कि मालिक और मैनेजमेंट को छोड़कर, जैसे एम्प्लॉयज हो गए या फिर गवर्नमेंट हो गया, सोसाइटी हो गया, ये सब क्या हो गया, एक्सटर्नल यूजर्स, ठीक है। तो हर एक इंटरनल यूजर क्यों अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन उसके लिए जरूरी है, या वह क्या चीज देखता है, या क्यों उसके लिए इंपॉर्टेंट है अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन, वो हम देखेंगे। सबसे पहला इंटरनल यूजर है ओनर। ओनर क्या जानना चाहता है बिजनेस के बारे में कि कितना रुपए का प्रॉफिट या कितना रुपए का लॉस हो रहा है बिजनेस में, क्योंकि वो पैसा इन्वेस्ट किया है और अगर हम कहीं पर भी पैसा इन्वेस्ट करेंगे तो हमारा ये कंसर्न रहेगा ही कि वो जो बिजनेस है कितना प्रॉफिट या लॉस उसमें हो रहा है, क्योंकि रिस्क लिए हम लोग बिजनेस में पैसा इन्वेस्ट किए, मालिक हैं हम, तो वो रिस्क जो लिए हैं उसके बदले हम जानना चाहते हैं कि कितना प्रॉफिट या लॉस हो रहा है, ठीक है। तो पहला इंफॉर्मेशन जो यूजर है वो है ओनर, और ओनर किस चीज का इंफॉर्मेशन खोजता है, प्रॉफिट या फिर लॉस का, ठीक है। तो अकाउंटिंग ओनर को कौन सा इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, प्रॉफिट या loss incurred during the year, ठीक है। दूसरा मैनेजमेंट। मैनेजमेंट को क्या इंफॉर्मेशन मिलता है अकाउंटिंग से? मैनेजमेंट बहुत सारे डिसीजंस लेता है और ये डिसीजंस लेने के लिए अकाउंटिंग इंफॉर्मेशंस को यूज किया जाता है, जैसे कि कितना रुपए में सामान बन रहा है, कॉस्ट प्राइस, कितना में वो सेल होता है, सेलिंग प्राइस, ठीक है। ये सारा इंफॉर्मेशन जरूरत पड़ेगा मैनेजमेंट को in order to take certain decisions. और अकाउंटिंग क्या करता है, अकाउंटिंग मदद करता है मैनेजमेंट को ये डिसीजंस लेने में बाय प्रोवाइडिंग यूजफुल इंफॉर्मेशंस, ठीक है। तो मैनेजमेंट में कैसे हेल्प करता है, मैनेजमेंट को बहुत सारे इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है बिजनेस के बारे में, जिससे मैनेजमेंट को डिसीजन लेना आसान हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है एक्सटर्नल यूजर। इंटरनल में दो ही है, पहला है तुम्हारा ओनर और दूसरा है तुम्हारा मैनेजमेंट। दूसरा में आ गया तुम्हारा एक्सटर्नल यूजर। एक्सटर्नल यूजर में सबसे पहला हो गया एम्प्लॉय या वर्कर्स। सब अपने मतलब का बात है, देखना सबको ही अपना मतलब का चीज खोज रहे हैं इसमें। अब एम्प्लॉय या वर्कर्स क्यों अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन जानना चाहता है? ताकि उसको पता चल सके कितना रुपए का बोनस मिलेगा उसको, क्योंकि बहुत बार बोनस किस पे लिंक होता है? प्रॉफिट से लिंक होता है। जितना प्रॉफिट होगा उसके हिसाब से बोनस दिया जाएगा। तो वर्कर्स या एम्प्लॉयज ये जानना चाहते हैं कितना रुपए का प्रॉफिट हुआ, ताकि उनको पता चल सके कि उनका कितना रुपए का बोनस बनता है। ठीक है, प्लस उनका जो प्रोविडेंट फंड का पैसा है या उनका जो इंश्योरेंस का पैसा है वो भी डिपॉजिट हो रहा है कि नहीं टाइमली, वो भी अपने को पता चल पाएगा by looking into the accounting informations. ठीक है, तो एम्प्लॉय या वर्कर यही जानने के लिए अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन को यूज करते हैं, अपना बोनस कितना हो रहा है, प्रोविडेंट फंड, इंश्योरेंस, ये सब का पैसा टाइमली डिपॉजिट हो रहा है या फिर नहीं। ठीक है, नेक्स्ट बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, ये लोगों का क्या काम है अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन का? ये लोग लोन दिए हैं बैंक को, मतलब बिजनेस को, तो जब बिजनेस को लोन दिए हैं तो ये भी जानना चाहते हैं कि कितना कमाई हो रहा है, कहीं बहुत ज़्यादा लॉस तो नहीं हो रहा, क्या बिजनेस इंटरेस्ट पे कर पाएगा टाइमली, क्या लोन का पैसा वापस दे पाएगा या नहीं, तो ये सब इंफॉर्मेशन ये लोग जानना चाहते हैं। तो यहाँ पे लिखा हुआ है, देखो मैं मार्क कर दिया हूँ, जो कीवर्ड्स है ना वो मैं ग्रीन में हाईलाइट कर दिया हूँ हर पॉइंट में। ठीक है, तो यहाँ पे बोल रहा है कि and to ensure the safety and recovery of the loan advance and payment of interest. Interest timely मिलना चाहिए, वो देखेगा कि टाइमली मिलेगा या नहीं। और दूसरा, कंपनी का फाइनेंशियल पोजीशन इतना अच्छा है या नहीं कि कंपनी जो है लोन लिया है वो लोन का पैसा वापस करेगा। ठीक है, नेक्स्ट, इन्वेस्टर्स या पोटेंशियल इन्वेस्टर्स। पोटेंशियल मतलब जो इन्वेस्ट करने का सोच रहे हैं, या जो बिजनेस में इन्वेस्ट किए हैं, या जो इन्वेस्ट करने का सोच रहे हैं, वो लोग क्या जानना चाहेंगे कि बिजनेस कितना रुपए कमा रहा है, earning capacity of the business. क्योंकि अगर बिजनेस अच्छा पैसा कमा रहा होगा तो हर कोई उसमें इन्वेस्ट करना चाहेगा, लेकिन अगर बिजनेस अच्छा पैसा नहीं कमा रहा होगा तो फिर कोई भी उस पर इन्वेस्ट करना नहीं चाहेगा। तो जो इन्वेस्टर्स हैं वो यही देखते हैं, या जो पोटेंशियल इन्वेस्टर जो इन्वेस्ट करने का सोच रहे हैं वो लोग यही देखते हैं कि बिजनेस कितना अर्न कर रहा है, कितना कमा रहा है। ठीक है, नेक्स्ट है क्रेडिटर्स।
क्रेडिटर्स कौन होते हैं? जो उधार दिए हैं, है ना? और जो उधार दिया वो क्या देखता है? क्रेडिट वर्दीनेस, मतलब ये व्यक्ति को उधार देने लायक है या फिर नहीं। तुम खुद सोचो ना, तुम्हारी दुकान में कोई भी आ जाएगा उधार मांगने, तो क्या तुम उधार दे दोगे उसको, या ये देख कर दोगे कि ये आदमी उधार देने लायक है या नहीं, ये वापस करेगा या नहीं करेगा, ये देखकर हम उधार देंगे हमेशा। तो अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन से ये पता चलता है कि बिजनेस का क्रेडिट वर्दीनेस कितना है, मतलब ये बिजनेस को उधार मिलेगा या फिर नहीं, ठीक है। Government and its authority, government क्या चाहता है अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन से? अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन से गवर्नमेंट को पता चलेगा कितना रुपए टैक्स बनता है, क्योंकि गवर्नमेंट को तो टैक्स कलेक्ट करना है, बहुत प्रकार का टैक्स लेवी करता है गवर्नमेंट, जैसे कि custom duty, GST, income tax. और अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन से पता चलेगा कि कितना प्रॉफिट हुआ, ये कितना रुपए का सामान हम बनाए, खरीदे, कितना का बेचे, ये सारा कहाँ से पता चलेगा? अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन से। और इसी से पता चलेगा कि कितना कितना रुपए तुम्हारा टैक्स होता है, ठीक है। नेक्स्ट, पब्लिक। पब्लिक क्या जानना चाहता है कि जो सोसाइटी, जो तुम्हारा बिजनेस है वो सोसाइटी के लिए काम कर रहा है या नहीं, सोसाइटी के वेलफेयर के लिए काम कर रहा है या नहीं, या सोसाइटी का जो बिजनेस है, मतलब जो एनवायरनमेंट है वो एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए काम कर रहा है या फिर नहीं, ठीक है। तो पब्लिक यही जानना चाहता है कि contribution of the business towards the society, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज, ठीक है। नेक्स्ट, रिसर्चर्स। रिसर्चर्स मतलब जो बहुत प्रकार का रिसर्च कर रहे हैं, वो लोग क्या इंफॉर्मेशन लेते हैं? अकाउंटिंग से इंफॉर्मेशन लेते हैं अपने रिसर्च वर्क के लिए, कि अपना जो लोग रिसर्च कर रहे हैं उसके लिए कुछ इंफॉर्मेशन वो लोग अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन से ले सकते हैं, ठीक है। तो ये सब हो गए तुम्हारे यूजर्स ऑफ अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन। दो प्रकार के यूजर होते हैं, एक हो गया इंटरनल यूजर, दूसरा हो गया एक्सटर्नल यूजर। इंटरनल के अंदर ओनर, मैनेजमेंट, एक्सटर्नल के अंदर बहुत सारे हैं, workers, employees, bank, investors, creditors, government, public, researchers etcetera, ठीक है। और हर व्यक्ति क्या कर रहा है देखना, अपने मतलब का इंफॉर्मेशन ले रहा है अकाउंटिंग से, है ना। हर व्यक्ति का अपना अलग ऑब्जेक्टिव, अलग मतलब है और उसके हिसाब से वो इंफॉर्मेशन ले रहा है अकाउंट से, ठीक है। और अकाउंटिंग इन सबको मदद कर रहा है, अकाउंटिंग अपने सारे यूजर्स को मदद कर रहा है, जो इंफॉर्मेशन उनको चाहिए वो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने के लिए, ठीक है। Next, qualitative characteristics of accounting information. Accounting information कैसा होता है या कैसा होना चाहिए, ठीक है। सबसे पहला रिलायबिलिटी।
रिलायबिलिटी मतलब समथिंग जिसपे हम भरोसा कर सके, है ना, उसको बोलते हैं रिलायबिलिटी। तो कोई चीज के ऊपर रिलायबिलिटी कब आएगा? जब वो एरर फ्री होगा, जब उसमें कोई गलती नहीं होगा, फ्री फ्रॉम बाइज होगा। बाइज मतलब किसी को फेवर करना, है ना, बाइज होना मतलब किसी को फेवर करना। तो जब फ्री फ्रॉम बाइज होगा या एरर फ्री होगा तब वो इंफॉर्मेशन क्या होगा? रिलायबल होगा। ठीक है, देखना पहला point, accounting information must be reliable. Reliability of information means it is verifiable, free from bias and material error. ठीक है, कोई एरर फ्री हो और बाइज फ्री हो। ठीक है, सेकेंड रेलिवेंस। रेलिवेंस मतलब जो कि रेलिवेंट हो, जो हमारे काम का हो, उसको बोलते हैं relevance. Accounting information must be relevant to the user. User के हिसाब से वो रेलिवेंट होना चाहिए, क्योंकि हर एक यूजर, यूजर पता है अभी ऊपर पढ़े, यही है ना अकाउंटिंग यूजर्स, और हर यूजर का अलग रिक्वायरमेंट है। गवर्नमेंट को जानना है टैक्स कितना बनता है, कस्टमर को जानना है प्रोडक्ट का कैसा है, एम्प्लॉय को जानना है बोनस मिलेगा कि नहीं, मैनेजमेंट को डिसीजन लेने के लिए इंफॉर्मेशन चाहिए, मालिक को प्रॉफिट जानना है। तो हर यूजर का अलग रिक्वायरमेंट है और अकाउंटिंग हर यूजर को उसके काम का इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है। ठीक है, तो अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन आर रेलिवेंट. ठीक है, accounting information must be relevant to the user. Information is relevant if it need, if it meets the needs of the users in decision making. एक इंफॉर्मेशन को रेलिवेंट कब बोलेंगे? जब वो इंफॉर्मेशन उस यूजर की किसी काम का है, तो उस इंफॉर्मेशन को हम क्या बोलेंगे? रेलिवेंट बोलेंगे। ठीक है, नेक्स्ट अंडरस्टैंडेबिलिटी। और सिंपल सा बात है, जो इजीली समझ में आए, that will be known as understandability. It means that the information provided through the financial statements must be presented in a manner that the users are able to understand it. जो भी इंफॉर्मेशन हम प्रोवाइड कर रहे हैं इस तरीके से प्रोवाइड करें कि वो इंफॉर्मेशन समझ में आए उसके यूजर्स को, है ना, जो भी इंफॉर्मेशन देख रहा है उसको वो इंफॉर्मेशन समझ में आए। ठीक है, कंपेरेबिलिटी। कंपेरेबिलिटी मतलब इंफॉर्मेशन को कंपेयर करना, या तो एक ईयर का दूसरे ईयर से कंपेयर करना या एक ऑर्गेनाइजेशन का दूसरे ऑर्गेनाइजेशन से कंपेयर करना। अगर हम एक ईयर का दूसरे ईयर से कंपेयर करते हैं तो उसको बोलते हैं इंट्रा फर्म कंपैरिजन, जहां पर हम एक ईयर का दूसरे ईयर से कंपेयर करते हैं उसी एक ही ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। और जब दूसरे ऑर्गेनाइजेशन से हम कंपेयर करते हैं that is known as inter firm comparisons. Clear है? तो चार बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स है अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन का, reliability, relevance, understandability and comparability. ठीक है, नेक्स्ट Functions of accounting, accounting क्या करता है? सबसे पहला प्रिपरेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स और फाइनल अकाउंट। ये तो हम पढ़ा हुआ है हमारा क्लास इलेवेंथ में, पढ़े होगे। फाइनल अकाउंट्स क्या क्या बनाता है? एक तो इनकम स्टेटमेंट बनाता है प्रॉफिट एंड लॉस जानने के लिए, और दूसरा financial position, balance sheet balance sheet बनाता है फाइनेंशियल पोजीशन जानने के लिए, ताकि कितना एसेट है, कितना लाइबिलिटीज है और कितना कैपिटल है। ठीक है, तो सबसे पहला काम है अकाउंटिंग का प्रॉफिट या लॉस कैलकुलेट करके बताना, that is profit and loss account बनाकर, और दूसरा फाइनेंशियल पोजीशन बताना, क्या बनाकर, बैलेंस शीट बनाकर। ठीक है, नेक्स्ट सेकंड में मैं सारा नोट्स पूरा लिखवा यहाँ पे दे दिया हूँ, प्लस जो इंफॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है उसको हाईलाइट भी किया हुआ है। ठीक है, next meeting the legal requirement, accounting information accepted as evidence in the court of law. क्या होता है, अगर हम प्रॉपरली अकाउंट्स मेंटेन करते हैं, सारा इंफॉर्मेशन को ठीक से लिखा हुआ है, तो हम उस इंफॉर्मेशन को एज ए एविडेंस भी यूज कर सकते हैं कोर्ट में। जब भी कोई भी डिस्प्यूट होता है, कोई भी प्रॉब्लम्स होता है किसी भी एक्ट के अंदर, कंपनीज एक्ट हो गया, इनकम टैक्स एक्ट, एक्ट हो गया, तो कोई भी प्रॉब्लम होता है तो हम अपने अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन को यूज कर सकते हैं, वहाँ दिखा सकते हैं as an evidence in the court. ठीक है, कम्युनिकेटिंग द फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन, अपने यूजर्स को हम फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर सकते हैं। अब यूजर्स का तो तुमको पता ही है, अभी हम पढ़े दो प्रकार के यूजर है, एक हो गया तुम्हारा इंटरनल यूजर और दूसरा हो गया एक्सटर्नल यूजर। ठीक है, हर एक यूजर को अकाउंटिंग से इंफॉर्मेशन का जरूरत पड़ेगा, हर को अपने अपने जरूरत के हिसाब से अलग-अलग इंफॉर्मेशन का जरूरत है। तो अकाउंट क्या कर, अकाउंटिंग क्या करता है, इनको इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है जो उनको जरूरत है। ठीक है, असिस्टेंस टू मैनेजमेंट, ये भी हम ऊपर अभी पढ़े थे, मैनेजमेंट को बहुत सारा डिसीजंस लेना होता है और वो डिसीजंस लेने के लिए बहुत सारा इंफॉर्मेशन का जरूरत पड़ता है, और वो इंफॉर्मेशन कहाँ से हमको मिलता है, अकाउंटिंग से। तो अकाउंटिंग हेल्प करता है मैनेजमेंट को इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने में, ताकि मैनेजमेंट सही डिसीजंस ले सके। ठीक है, that is assistance to management. समझ में आ रहा है? तो बड़ा आसान है फंक्शन। सबसे पहला फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाना, दूसरा लीगल रिक्वायरमेंट्स पूरा करना, तीसरा अपने यूजर्स को फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना, चौथा मैनेजमेंट को डिसीजंस लेने में मदद करना। क्लियर है? This is all about functions of accounting. Clear? चलो, तो इतना पढ़ के आना है, हर लोग इतना पढ़े आज के क्लास में। सबसे पहला यूजर्स, दूसरा qualitative characteristics of accounting informations, and तीसरा है फंक्शंस ऑफ अकाउंटिंग। ठीक है, चलो तो आज के लिए हम इतना ही रखेंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर से करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, और ऐसी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलो, थैंक यू एंड।